हलो गाईज, स्टार प्लस पर वैसे तो इन दिनों स्लोट न बलने की वज़े से नए शोज पर रोक लगी हुई है लेकिन कुछ शोज आने वाले शोज की लिस्ट में जरूर बने हुए है और उन्हीं में से एक शोज है जो कि Optimistic Entertainment Limited का शोज था और अब इस शोज का टाइटल भी कन्फर्म हो चुका है इस नए शोज का नाम होगा आननदी बा और इमली तो चलिए जानते हैं ये नया शोज कैसा होने वाला है खबरों के मताबिक आननदी बा और इमली एक सिटकॉम शोज ही हो सकता है इस शोज से एक शोज की आद आ जाती है जो की था बा बहु और बेबी और ये उस शोज से कहीं न कहीं related होने वाला है जैसे कि शोज के नाम से ही पता चल रहा है कि इस शोज में त्री लीड लेडीज होंगी एक आननदी, एक बा और एक इमली शोज में लीड रोल अक्टरस रूती रावत निभाती नजर आएंगी जिनकों की भाग बकुल भाग से पहचान मिले और most probably ये शोज में आननदी की भूमिका में दिखाई देंगी तो वहीं बाका रोल निभाती नजर आएंगी क्या हाल मिस्टर पांचाल फेम अक्टरस कंचन गुपता तो वहीं इमली का लीड रोल निभाती नजर आ सकती है अक्टरस श्वेता राजपूत श्वेता इससे पहले गुडिया हमारी सभी पेबारी जैसे को शोज का हिस्सा रही है अब शो में ये तीनों किस रिष्टे में नजर आएंगी ये देखने वाली बात होगी शो में में लीड रोल में नजर आएंगी अक्टर मिशकत वर्मा मिशकत भी एक जाने माने आक्टर है जो की इससे पहले और प्यार हो गया और इच्छा प्यारी नागिन जैसे शोज में नजर आए तो महीं बाल भी रिटन फेम एक्टरिस शुरूती घोलग भी शो में नजर आएंगी ओजस्रावल को भी शो के साथ जोडा गया है और दवल बढ़िया भी शो बे नजर आने वाले हैं दिलिबदरबार को भी शो के साथ जोडा गया है चाइल्ड आर्टिस्ट अथर्फशर्मा भी शो में एक इंटरस्टिंग रोल करते दिखाई देंगे और एक्टर मानव सोने जी को भी शो के साथ जोड़ा गया है शो की स्टार कास्ट काफी अच्छी नजल आ रही है तो कुछ ऐसा होने वाला है आनन दीबा और इमली आप इस नई शो को देखने के लिए कि अपने एक्साइटेड हैं बताया है हमें नीचे कमेंट सेक्शन में इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चानल को सब्सक्राइब करें थांक्स बहुत शेंग